यहाँ पे दिया कि एक त्रिभुज के कोण है वो समांतर श्रेणी में है। यदि सबसे छोटे कोण का माप सबसे बड़े कोण के माप से 50 डिग्री कम है तो सबसे बड़ा कोण ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो एक त्रिभुज के कोण है वो समांतर श्रेणी में, मतलब इनका ये हो गया कि वो एक इक्वल इक्वी डिस्टेंस है कि पहला एंगल अगर थीटा है और फिर हम कुछ मतलब 10 डिग्री बढ़ते तो आगे वाला भी 10 डिग्री बढ़ना है, ठीक है। तो देखो आप ध्यान से देखो कि मैं एक एंगल, इसने बोला कि सबसे छोटे कोण का माप सबसे बड़े कोण के माप से 50 डिग्री कम है। सबसे छोटा अल्फा ले लेता हूँ, सबसे बड़ा बीटा ले लेता हूँ, ठीक है। तो इसने इन दोनों का डिफरेंस दे रखा है, beta minus alpha equal to दिया है इन्होंने 50 डिग्री। अब एक चीज़ देखो कि अल्फा बीटा और बीच में एक एंगल है, मैं यहाँ पे ऐसे लिखूंगा अल्फा और ये बीटा है और बीच में एक एंगल है गामा। अब इसने बीटा और अल्फा का डिफरेंस दे रखा है 50 डिग्री और हम ये बोल रहे हैं कि ये वाला डिफरेंस और ये वाला डिफरेंस इक्वल है क्योंकि दोनों एंगल किसमें समांतर श्रेणी में। तो ये कितना होगा 25 डिग्री, ये भी कितना होगा 25 डिग्री होगा, ठीक है। तो मेरा अल्फा कितना हो गया, अल्फा को मैं अल्फा ही रहने देता हूँ, मेरा गामा हो गया वो हो गया अल्फा प्लस 25 और बीटा कितना हो गया मेरा, वो हो गया अल्फा प्लस 50। अब आप देखो कि एक एंगल मेरा अल्फा है, एक एंगल अल्फा प्लस 25 डिग्री है और एक एंगल है मेरा अल्फा प्लस 50 डिग्री। तीनों एंगल का सम कितना होगा 180 डिग्री होगा ट्रायंगल के। तो तीन अल्फा प्लस पचहत्तर, three alpha plus seventy five equal to one eighty degree. Three alpha की वैल्यू क्या आ जाएगी, 180 में से 75 गया 105। अल्फा की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी मेरी, अल्फा की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से तीन पाँच पैंतीस डिग्री, ठीक है। तो पहला एंगल 35 डिग्री हो गया। अब जो सबसे बड़ा कोण है वो पूछा है, वो 50 डिग्री ज़्यादा है तो 85 हो जाएगा, 50 प्लस 35 85 डिग्री। तो बी ऑप्शन अपना आंसर हो जाएगा 85। तो तीनों एंगल भी पूछ, कोई भी एंगल निकाल लो, अल्फा हमारा कितना है 35 डिग्री है, अगला एंगल इससे 25 डिग्री ज़्यादा होगा तो ये हो गया मेरा 60 डिग्री और उससे अगला हो गया मेरा 85 डिग्री, ठीक है।